हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK/GS से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently for the first time India paid in rupees to which country to buy crude oil. बताना है किस देश से पहली बार कच्चा तेल खरीदने के लिए रुपए में भुगतान किया है भारत ने। बताइए, जैसा कि आपको पता है कि इंडिया की करेंसी क्या होती है, रुपी होती है। तो कौन से देश के साथ जो है इंडिया ने जो है फर्स्ट टाइम पेड किया है इंडियन रुपीस क्रूड ऑयल खरीदने के लिए, बताइए। रशिया, सऊदी अरब, यूएसए या फिर यूएई। देखिए, अगर बात करें सबसे बड़ा प्रोड्यूसर क्रूड ऑयल का तो ये आपका है यूनाइटेड स्टेट्स, है ना, क्रूड ऑयल का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर, मतलब कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, ठीक है। और अगर बात करें कि कौन से देश के साथ इंडिया ने ये डील की थी रूपी में, तो ये किया था यूएई के साथ, option number D, United Arab Emirates. Which of the following is the largest lagoon lake in India? बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा लैगून लेक है? Wular lake, Pulicat lake, Chilika lake या फिर Kolleru lake. Option number C, ये है आपका चिलिका लेक। और अगर बात करें कि इसकी लोकेशन कहाँ है तो उड़ीसा में, ठीक है। Penguin awareness day observed every year on which day? बताइए, पेंगुइन अवेयरनेस डे हर साल कब मनाया जाता है? पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर बात करें पेंगुइन अवेयरनेस डे की तो ये हर साल 20 जनवरी को मनाया जाता है। ICC under 19 cricket world cup 2024 has been organised by which country? बताइए, ICC under 19 cricket world cup 2024 जो है ये कौन सी कंट्री के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, बांग्लादेश या फिर साउथ अफ्रीका। तो भैया ये जो है ऑर्गेनाइज किसके द्वारा किया जाएगा? Option number D, South Africa. Uttar Pradesh observed its foundation day every year on, बताइए उत्तर प्रदेश स्टेट जो है तो आपको बताना है कि ये अपना फाउंडेशन डे हर साल किस दिन मनाता है, कौन से दिन। वैसे 1950 में उत्तर प्रदेश स्टेट हुआ था, ठीक है, स्टेट का दर्जा मिला था उत्तर प्रदेश को, और हर साल ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को हम मनाते हैं यूपी फाउंडेशन डे। अगला क्वेश्चन है, who has won the gold medal at the Asian marathon championship 2024? बताइए, एशियन मैराथन चैंपियनशिप 2024 में गोल्ड मेडल किन्होंने जीता? मान सिंह, पुलकित मिश्रा, कार्तिक शर्मा या गुंजन श्रीवास्तव। बताइए किन्होंने जीता एशियन मैराथन चैंपियनशिप 2024 में gold.
Man Singh, option number A. India's first Airbus A three fifty nine hundred flight was launched by, बताइए भारत का पहला Airbus A three fifty nine hundred flight जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? Air India, IndiGo, Go Air या फिर विस्तारा? ये आपका एयर इंडिया के द्वारा लॉन्च किया, option number A. India has become the world's fourth largest stock market to overtake. Bharat जो है चौथा लार्जेस्ट स्टॉक मार्केट में अपना रैंक हासिल कर लिया है। तो कौन से कंट्री को ओवरटेक करके इंडिया ने चौथा रैंक हासिल किया है? जापान, फ्रांस, हांगकांग या फिर यूनाइटेड किंगडम? बताइए। हांगकांग को ओवरटेक करके। अगला क्वेश्चन है, Khajuri Guda of which state got GI tag? बताइए खजूरी गुड़ा जो है ये कौन से स्टेट का है जिसको जीआई टैग मिला है? Option number A Odisha. अगला क्वेश्चन है, which state product Sundarban honey got GI tag recently? कौन से स्टेट का प्रोडक्ट है सुंदरबन हनी? देखिए सुंदरबन अगर आता है मतलब कोई भी चीज़ डेल्टा हो या फिर उससे रिलेटेड कोई भी चीज़, तो आपको याद रखना है कि ये आपका वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है। Option number C. Champai Soren became the new chief minister of which state? बताइए चंपई सोरेन जो है ये कौन से राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? ये आपके झारखंड के बने हैं। इससे पहले आपके कौन थे? हेमंत सोरेन, है ना, और अभी बन गए हैं कौन? Champai Soren. From which country have the directive principle of state policy have been taken? बताइए डीपीएसपी जिसको कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो ये आपके कौन से देश से लिया गया है? यूएसए, यूके, आयरलैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया? डीपीएसपी लिया गया है Ireland, option number C. When did the civil disobedience movement start? बताइए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है ये इसकी शुरुआत कब हुई थी? ट्वेल्व ऑफ मार्च 1930। चलिए अगला क्वेश्चन है, Jhumar and Munda dance form is related to which state? बताइए Jhumar and Munda dance form जो है ये कौन से राज्य से संबंधित है? Jhumar and Munda dance form आपके झारखंड राज्य से रिलेटेड है। Where is the headquarter of Federation of Indian Commerce and Industry? बताइए Federation of Indian Commerce and Industry का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता, न्यू दिल्ली, हैदराबाद या फिर लखनऊ? इसकी स्थापना हुई थी इन द ईयर 1927 और इसकी हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में।
Which of the following rivers flow into the Arabian Sea? बताइए निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है Arabian Arabian Sea that means अरब सागर में गिरती है? गंगा, गोदावरी, कृष्णा या फिर Narmada? Option number D Narmada. Which Indian city is known as Manchester of East and leather city of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के कौन से शहर को Manchester of East and leather city से जाना जाता है? वाराणसी, कानपुर, मेरठ या फिर लखनऊ? कानपुर को। अगला क्वेश्चन है, What does the Lakshadweep mean in the Malayalam and Sanskrit? बताइए लक्षद्वीप का क्या मतलब होता है मलयालम एंड संस्कृत में? One lakh island, one hundred island, thousand of islands या फिर टेन थाउजेंड आइलैंड्स। इसका मतलब होता है one lakh islands, option number A. Rovers Cup is related to which sport? बताइए रॉवर्स कप जो है इसका संबंध कौन से खेल से है? बताइए क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी या फिर बेसबॉल। रॉवर्स कप भाई ये आपके फुटबॉल, फुटबॉल से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, Sunburn festival is related to which state? Basically आपको बताना है सनबर्न फेस्टिवल कौन से राज्य में मनाया जाता है। सनबर्न आपके सॉरी गोवा में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए तो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।